डसा हुआ कोई पुरुष, कोई व्यक्ति, वह मृत्यु को प्राप्त होता है, दुखों को प्राप्त होता है। ऐसे ही जन्म जरा मृत्यु दुख कष्ट रूपी वह सर्प से डसा हुआ व्यक्ति हमेशा ही जन्म लो सो दुखी, बूढ़ा हो सो दुखी, मृत्यु है सो दुखी। ऐसे दुख रूपी जहरीले नाग से जो कटता है, कटवाता है, वह नियम से हमेशा ही दुखी रहता है। और उससे बचने के लिए अगर कोई दवाई है, कोई उपचार है, तो उसका नाम है सम्यक, उसका नाम है सम्यक दर्शन। और जो सम्यक दर्शन को प्राप्त करता है ये इस नाग से हमेशा ही दूर रहता है, विषधर से दूर रहता है। भले ही सम्यक दर्शन प्राप्त करने के बाद जीव कुछ भव जरूर लेगा, जरूर जीव जन्म लेगा, 2, 4, 5, 8, 10 भव, वह कुछ न कुछ भवों को प्राप्त होगा, पर फिर भी वह दुख नहीं भोगेगा जो अनादि से वह भोगता आया था। क्योंकि सम्यक की महिमा ही ऐसी है, सम्यक दर्शन की महिमा ही ऐसी है। और ऐसे सम्यक से ही शिव सुलाहम, शिव सुख का लाभ करने वाला यह जो साधु और श्रावक है, वह अगर उसको सुनता है, भावना भाता है, उसकी साधना करता है, तो नियम से विषधर से दूर ही होता है। श्रावकों प्राप्त कर पाओ नहीं कर पाओ, पर भावना तो भा सकते हैं ना, साधना तो कर सकते हैं ना। और साधना नहीं, भावना भी नहीं, कम से कम सुन तो सकते ही है। कितनी गजब की बात गोदा जी कुंद कुंद भगवान कह रहे हैं कि कुछ नहीं कह रहे हो तो कम से कम सुन तो लो। ये कितनी महिमा सम्यक दर्शन की है। सुनेंगे ही नहीं तो भावना कैसे भाएंगे, और भावना नहीं भाएंगे तो साधना कैसे हो सकती है। साधना मात्र चारित्र की नहीं होती, सम्यक दर्शन प्राप्त करने की भी साधना होती है, सम्यक दर्शन प्राप्त करने की भी भावना होती है। और सम्यक दर्शन को प्राप्त करने की भावना साधना के पूर्व मुझे उसे सुनना भी पड़ेगा कि सम्यक दर्शन है क्या भला, किसी दुकान में, किसी बाजार में, किसी ठेले में मिलने वाली ये वस्तु नहीं है। अरे देवशास्त्र गुरु के पास भी मिलने वाली नहीं है। ये तो मेरे भीतर की शक्ति है, मुझे उसे उद्घाटित करना है। पर सुनो भी तो, जानो भी तो, भावना भी तो, भाव मानो भी तो, पर न हम सुनना चाहते हैं, न भावना भाते हैं, न साधना कर पाते हैं। कैसे इस दुख रूपी विषधर से दूर हो सकते हैं? दुख है क्योंकि आज तक इस शिव सुख को देने वाले सम्यक दर्शन को सुनने का, भावना भाने का, साधना करने का, प्राप्त करने का और उससे कठिन अनुभव करने का पुरुषार्थ जीव ने किया ही नहीं, किया ही नहीं, किया ही नहीं। किम बहुणा, कुंद कुंद भगवान अगली गाथा में कह रहे हैं, क्या अधिक कह दूं, इतने दिन से तो कह रहा हूं, क्या कह दूं मैं, सब कुछ कह दिया। देविंदादिम व नरेंद्र गणधरे हिम देहिम पूजा। कौन? जो परमात्मा है। किस कारण से पूज्य हुए और किससे? अरे सामान्य व्यक्ति से पूज्य हो रहा है तो कोई बात नहीं, <clears throat> जो देवाधिदेव जो है वह देवेंद्र यानी सौधर्मेंद्र, नागेंद्र, नरेंद्र, गणधरेंद्र, वह एक एक गति के महान महान विशेष विशेष विभूतियों को कह रहे हैं। जो सौधर्म है, स्वर्गों का इंद्र है, नागेंद्र है, नाग कुमार यानी भवनवासी देवों के मुखिया, नरेंद्र यानी कोई नरेंद्र नाम का व्यक्ति नहीं, नहीं तो खुश हो जाए कि मेरा नरेंद्र मेरा नाम लिख दिया। नरेंद्र यानी छह खंड का अधिपति, छह खंड का अधिपति कौन? कौन? चक्रवर्ती। चक्रवर्ती को वहां यहाँ नरेंद्र कह रहे हैं और गणधरेंद्र यानी जो गणधर भगवान, मुनियों के ईश जो है, आचार्यों में भी जो श्रेष्ठ है, ऐसे गणधर और गणधरेंद्र, वह मुख्य गणधरों के द्वारा जो पूजा पूजित है, ऐसे परमप्पा। क्यों? क्योंकि उनमें पहाड़ सम्मत गुण प्रधानता से सम्यक्त गुण होता है, या सम्यक्त गुण ही प्रधानता से जाना जाता है, प्राप्त होता है, इसीलिए ही वे पूज्य हो चुके हैं। सिद्धों के 8 गुण पता है? सम्मत नाणदंसन वीर्यतः समो अवगहणम अगुलगुम अव्वावाहम अष्ट गुण होंति सिद्धाणम। सिद्धों के भी 8 गुणों में सबसे पहला गुण सम्यक्त।
सम्यक क्षायिक सम्यक क्षायिक सम्यक क्षायिक सम्यक, चाहे अरिहंत हो चाहे सिद्ध हो, वह क्षायिक सम्यक दर्शन, क्षायिक ज्ञान, वह अनंत चतुष्टय क्या है? अनंत चतुष्टय क्या है? अनंत सुख, अनंत वीर्य, अनंत ज्ञान, अनंत दर्शन। ये अनंत अनंत को प्राप्त करने वाला, पूज्यता को प्राप्त कराने वाला सबसे पहला गुण अगर कोई है, प्रधानता से जो परमात्मा बन रहा है, पूज्यता को प्राप्त हो रहा है, उसमें भी प्रधान गुण अगर कोई है तो वह सम्यक दर्शन है। उसको प्रकट करने की ज्ञानी शक्ति मेरे भीतर है, वह श्रद्धान मेरे भीतर है, पर उस श्रद्धान को, उस शक्ति को मैं आज तक समीचीन नहीं कर पाया, सीधा नहीं कर पाया हूँ। इसलिए वह मेरा सुनना, जो आज तक सुना, वह मेरा सुनना कार्यकारी नहीं हो पाया। सौधर्मेंद्र भी क्षायिक सम्यक दृष्टि, सौधर्म इंद्र भी, जो सौधर्म इंद्र विभूतियों को भोग रहा है, वह सौधर्म इंद्र भी क्षायिक सम्यक दृष्टि होता है। और भरत चक्रवर्ती जो 96,000 रानियों को प्राप्त कर रहा था, वो भी कैसे बना? अरे संसार के भी भोग भोगना चाहते हो तो भी तो भी तो भी तुम्हें सम्यक दर्शन को प्राप्त करना ही होगा। क्या क्या अद्भुत श्रद्धा होगी, इतनी अप्सरा, इतने सब कुछ होने के बाद भी वह सम्यक दृष्टि सौधर्म सबसे पहले पहुंचता है उन अकृत्रिम जिन बिंबों के पास, उनकी पूजा अर्चना करता है, फिर भोग विषय वासनाओं में लगता है। और आज का इंसान पहले चाय पीता है बेड पर और फिर जाकर भगवान पर ढालता है कलश। हाँ, कोई रात में चाय पी के सो जाता है अलग कलर का, बाकी आप सब समझदार है, ज्ञानी हैं। हाँ, कोई ठंडी चाय पीता है, कोई गर्म चाय पीता है, आजकल अनेक प्रकार की बन रही ना चाय, तो अलग तरीके की है चाय, सबकी टेस्ट अलग अलग है, स्वाद अलग अलग है, उससे क्या फर्क पड़ता है? काम नहीं बनेगा, काम नहीं बनेगा। वो अपनी सब अप्सरा है, सब काम छोड़कर सबसे परमात्मा के पास पहुंचता है। वो भी तरसता है कि निर्ग्रंथ गुरु कभी हमें मिले, निर्ग्रंथ गुरु के चरण मिले। वो भी तरस तरस के तरस तरस के रह जाता है। पर ठेकेदार जी, आप जैसे वह निर्ग्रंथ के हाथ पर ग्रास ये आपकी धन्य पर्याय है मनुष्यों, श्रावकों, ये आपकी महान महान धन्य पर्याय है, जहां मात्र आप निर्ग्रंथों के ऊपर हाथ पर वह आहार दान रख सकते हो, अन्य कोई पर्याय नहीं है। चारों पर्यायों में एकमात्र पर्याय है जहां तुम निर्ग्रंथों के चरण स्पर्श करते हुए उनके हाथ पर आहार दान रख सकते हो। बाकी देव भी भगवान का अभिषेक कर सकते हैं, कोई बड़ी बात नहीं है, वो भी भगवान की पूजा करते हैं। और आप क्या इतने इतने भगवान की पूजा करते, वो 500-500 525 धनुष योजन के वे प्रतिमाओं की अवगाहना के सामने क्या आनंद आता होगा, क्या आनंद आता होगा। इतनी विशाल काय प्रतिमा और उनकी भक्ति, उनकी आराधना, उनकी पूजा वे सौधर्मेंद्र कर रहा है। इन सब में अगर कोई मुख्य प्रधानता से गुण है तो उसका नाम है सम्यक दर्शन। सम्यक दर्शन, सम्यक दर्शन। ये मिथ्या भ्रांतियों में और लोगों के बातों में कभी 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 मत आना कि पंचम काल में सम्यक दृष्टि है ही नहीं है, पंचम काल में सम्यक दर्शन होता ही नहीं है। ये सब मिथ्या कल्पनाएं हैं। कुंद कुंद भगवान को मानते हैं ना गोधा जी, देखो अगली गाथा में कुंद कुंद भगवान स्पष्ट कह रहे हैं पंचम काल में भी सम्यक दर्शन हो सकता है, भले ही उपशम सम्यक दर्शन है पर हो सकता है। और जिसने एक बार प्रथमोक्षम सम्यक प्राप्त कर लिया वह नियम से निर्वाण को प्राप्त करेगा ही करेगा, नियम से करेगा। पढ़ो क्या कह दिया, वो सम्मयी सम्मतम। ये जो उपशम सम्यक है कब कहा, वो सप्पणी काल दोषेण, वो सर्पणी काल के दोष से, जो मिच्छत बले न मिथ्यात के उदय से जीवों का उपशम सम्यक्त नष्ट होने पर भी वह पुनः उत्पन्न हो जाता है। सम्यक दर्शन पंचम काल में भी प्राप्त किया जा सकता है, पर निर्णय आपको करना है। कषायों को पुनः पुनः उत्पन्न करते हुए हम उपशम सम्यक को नष्ट कर दे कि उन उपशम सम्यक को प्राप्त करते हुए कषायों को और विषयों को दूर कर दे। मान लिया, मान लिया, आपकी प्रत्येक बात मान ली कि पंचम काल है, खोटा काल है, उतनी शक्ति नहीं है, उतना सहनन नहीं है, साक्षात परमात्मा केवली मनपर्य अवधि ज्ञानी नहीं है, ये भी स्वीकार है, पर ये स्वीकार नहीं है कि सम्यक दृष्टि भावलिंगी गुरु नहीं है।
पंचम काल में भी सम्यक दृष्टि भावलिंगी निर्ग्रंथ मुनिराज है। श्रावकों आप भी तो भावलिंगी बनने का प्रयास करो। श्रावक भी भावलिंगी हो सकता है, जो सम्यक दर्शन के साथ क्रिया कर रहा है वो भावलिंगी है। आप भी तो बनो, आप भी बनो, पर आप तभी बन सकते हो जब पंचम काल में, खोटे पंचम काल में, भरत क्षेत्र में, हुंडावसर्पणी पंचम काल में भी भावलिंगी निर्ग्रंथ मुनिराज पंचम काल के आखिरी श्वासों तक होते हैं। ये जिसका निर्णय है वो ही भावलिंगी श्रावक हो सकता है, सम्यक दृष्टि अंतरात्मा हो सकता है। कर लो निर्णय, कर लो निर्णय, कर लो निर्णय। पुनः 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 समय मिले, आवश्यकता नहीं है, आवश्यकता नहीं है, आवश्यकता नहीं है। श्रद्धान तो है, मैं ये नहीं कह रहा हूं कि श्रद्धा नहीं है, है, <clears throat> पर श्रद्धान ऐसा है बिना पेंदी के, बोलो ना, बिना पेंदी के लोटे के समान, कभी इधर लुढ़क जाता है तो कभी इधर लुढ़क जाता है, कभी इधर लुढ़क जाता है, कभी इधर उधर लुढ़क जाता है। क्यों ऐसा श्रद्धान हुआ? क्यों हमें दुख उठाना पड़ा? क्योंकि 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 कहीं ना कहीं, कहीं ना कहीं राहुल भाई हमारे श्रद्धा में थोड़ी सी कमी है। है श्रद्धा, मुझे भी विश्वास है, बिना श्रद्धा के आप यहाँ बैठ ही नहीं सकते। जो घर में और भोगों में लगे हैं वे उनके पास हो नहीं हो पता नहीं, पर यहाँ सुनने के लिए आए हैं देवशास्त्र गुरु के पास, आगे पीछे उनकी सेवा में लगे हैं, कहीं ना कहीं श्रद्धा है, पर ऐसी ऐसी है, ऐसी ऐसी है, कभी पल में तोला, पल में मासा, इधर कभी उधर कभी उधर। इस कारण से ही काम रुक रहा है। कहीं ना कहीं काम बनते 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 पुनः रुक जाता है। माँ ऐसा नहीं होता, ऐसा नहीं होता पीयूष, कई बार ऐसा होता है, बनते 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 काम बिगड़ जाता है। किसने बिगाड़ा? दूसरे ने नहीं, कुछ कुछ मेरी श्रद्धा की कमी है। श्रद्धा है, उस श्रद्धा को मजबूत करो, पक्का करो, स्थिर करो, तभी कुछ काम हो पाएगा। श्रद्धा है पर अभी चल है। जैसे भगवान आपके चल है ना, ऐसी श्रद्धा भी आपकी चल है। हाँ छाबड़ा जी, जब तक भगवान स्थिर नहीं है तब तक आपकी श्रद्धा और समाज भी बोहरा जी स्थिर नहीं हो सकती है, नहीं हो सकती, नहीं हो सकती। ये जितने संकट के बादल मंडरा रहे हैं ना, ये इसी का फल है। सोच लो, विचार कर लो, श्रद्धा भी स्थिर हो जाए और आपके मूल नायक भी स्थिर हो जाए, सब समाज पुनः स्थिर हो सकती है। इसलिए आपको मजबूती से स्थिर, पहले श्रद्धा स्थिर हो जाएगी तो भगवान भी, और भगवान हो जाएगी तो फिर सभी स्थिर हो जाएगा। इसलिए विचार कर लेना, विचार कर लेना, भगवान भी है, श्रद्धा भी है, पर अभी चलायमान है। बहुत बहुत बड़ा दोष चलायमान का कहा है, चाहे श्रद्धा का चलायमान होना हो, चाहे मूल नायक भगवान का हो। इसलिए हम भी स्थिर हो जाए और भगवान भी स्थिर हो जाए, पुनः वही, पुनः नया पुरा के नया दिन प्रारंभ हो। यही भावना सब भाई और निर्णय करे कि हम अपनी श्रद्धा को जमा ले और भगवान को भी जमा ले, तो सब जम जाएगा, नहीं तो फिर नरकों में जमना पड़े। इसलिए समय को समय पर समझने के लिए हम पुनः कल समय पे मिलते हैं, पर पता नहीं कल कहाँ कब कैसे हम मिल पाएंगे। जहाँ मिलेंगे वहाँ मिल लेंगे। पुनः समय को समझने के लिए हम समय पे मिलते हैं। हाँ हाँ, वापस मिलेंगे ना, कहाँ जाना है, जाना कहीं है ही नहीं है। जब मैंने कह दिया ना, अगर देवशास्त्र गुरु को जैसे मानते हैं ऐसे देवशास्त्र गुरु की मानेंगे तो गुरु भी श्रावकों की मानकर पुनः आएंगे। कौन सी बड़ी बात है। जब महावीर चंदनबाला के लिए लौट के आए थे, राम सबरी के लिए लौट के आए थे, और सुप्रभ सागर नयापुरा वालों के लिए लौट के नहीं आए, ऐसा हो ही नहीं सकता। पक्का आएंगे। इतनी विषमता के बाद भी सब आ रहे हैं और गुरु भी आए हैं, तो पक्का मान लेना श्रद्धा जम गई तो गुरु भी यही जम जाएंगे। कौन सी बड़ी बात है। अगला चतुर्मास, अगली वाचना पुनः नयापुरा में हो जाए, कौन सी बड़ी बात। बस श्रद्धा जमा लो, सब जम जाएगा। हैं, कर लो, कोई बात थोड़ी है। श्रीफल तो चढ़ाना आपको चढ़ाना है, हाँ गुरुजी को कहना है, हमें तो आना है, हमें क्या फर्क पड़ता। इसलिए विश्वास रखना, अगर हमारे भीतर का श्रद्धान और विश्वास मजबूत है तो सब कुछ होने में देर नहीं लग सकती। इसलिए सबके लिए बहुत आशीर्वाद है। जो पुरुषार्थ ऐसी विषम परिस्थिति में भी आप समाज ने धैर्य के साथ किया है, ऐसा ही धैर्य आने वाले समय में भी दिखाने का प्रयास करो। और जितने जितनी विषमता के बादल है, छाबड़ा जी विश्वास मानो, वे अगर भगवान हमारे स्थिर हो जाएंगे, क्योंकि इतने अतिशयकारी भगवान और एक एक प्रतिमा ऐसी अतिशयकारी है, थोड़ा सा मार्गदर्शन आप स्वीकार कर ले तो पक्का मान लेना जो मंडराते हुए बुलडोजर के बाद है वो भी समेट कर रह सकते हैं। इसलिए समय को हम समय पर समझने के लिए पुनः समय पे मिलते हैं, क्योंकि समय पे किया गया काम समय को दिलाता है। बोली भगवान महावीर स्वामी की।